आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ हलो प्रेंड्स, Question पूछा है Wine and Beer are produced directly by fermentation whereas Brandy and Whisky require both fermentation and distillation this is because तो बात करेंगे हम पर Wine, Beer, Brandy, Whisky यह सभी alcoholic beverages है लेकिन वाइन और Beer के अगर बात करेंगे तो यह directly fermentation से मिलेंगे लेकिन Brandy और Whisky इन्हें fermentation भी लगेगा और इसके बाद distillation भी करना होगा तो ऐसा क्यों है तो देखिए जो खास करके East या फिर Bacteria ये Responsible खास करके East ही होगा बैक्टेरिया कम होते लेकिन ये क्या करेंगे Fermentation process Fermentation के लिए अलग-अलग precursor यूज किये जाते है alcoholic content के लिए देखिए जैसे grains का यूज किया जाता है और इनका fermentation किया जाता है अब जब fermentation किया जाएगा तो इसे हम बोलेंगे Unaerobic respiration और इसके end में हमें मिलेगा alcohol लेकिन जैसे जैसे alcohol बनता जाएगा fermentation process प्रसीड होती जाएगी अलकोहल बनता जाएगा ये East के लिए self-sucedal बनते है self-sucedal मतलब अलकोहल ये East को क्या कर देंगे मार देंगे कि further fermentation ना हो और इसके वज़े से अलकोहल जो बनता है वो maximum 10-18% इतना ही अलकोहल बनता है लेकिन हम बात करेंगे अगर ये other beverages मतलब हम wine और beer छोड़के brandy और whisky इनकी अगर बात करेंगे तो यहाँ पे more than more than 20% इतना अलकोहल और इससे भी जादा 40% से भी जादा अलकोहल इसमें होना ज़रूरी होता है यही इसके identity है अब हम क्या करेंगे अलकोहल तो 10-80% से जादा नहीं बन सकता content हमें तो 20% से भी उपर content चाहिए तो हम क्या करेंगे इसमें से पूरा पानी निकल देंगे वही तो होता है distillation का मतलब क्या होगा distillation removal of water तो water remove जैसे ही करेंगे हमें क्या मिलेगा concentrated alcohol मिलेगा जितना हमें concentrated चाहिए उतना concentrated alcohol हमें मिलेगा और यह हम use कर सकते है brandy and whiskey बनाने के लिए तो options देखेंगे fermentation is inhibited at the alcohol level 10 to 18% यह सही है fermentation यह inhibit हो रहा है तभी तो हमें इसका distillation भी करना पड़ेगा fermentation से alcohol बनेगा distillation से इसका concentration बढ़ेगा in case of dandy and whiskey तो यह सही हो गया इसके बाद distillation prolonged storage नहीं इसके बाद distillation improves quality यह भी सही नहीं है distillation purifies the beurages यह भी गलत है distillation से concentration बढ़ाना यह सबसे primary हमारा aim होगा तो option number one जो है वो होगा हमारा सही answer Thank you Classics चुट्वेल से लेके NEED IIT जेही means और advanced के level तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोट करें doubtnet आप यह WhatsApp कीचे अपने doubts 84444 सूपर